हेलो फ्रेंड्स, मैं अंकुर सोलंकी स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। आज है 27 अगस्त। आज की करंट अफेयर News और government job रिलेटेड News देख लेते हैं। चलिए शुरू करते हैं। तो पहली News यहाँ पर है, सुप्रीम कोर्ट में नौ जजों की नियुक्ति, देश को पहली महिला सीजीआई मिलेंगी। तीन महिला जज समेत नौ जजों को सुप्रीम कोर्ट में जज नियुक्त करने की कॉलेजियम की सिफारिश को केंद्र सरकार ने स्वीकार कर लिया है। नए जजों की सूची में शामिल जस्टिस बीबी नागरत्ना देश की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश सीजीआई बन सकती हैं। जस्टिस नागरत्ना सितंबर 2027 में चीफ जस्टिस बनेंगी और उनका कार्यकाल करीब एक महीने का होगा। इनके बारे में और News देख लेते हैं। तीन महिला जज समेत नौ जजों को सुप्रीम कोर्ट में जज नियुक्त करने की कॉलेजियम की सिफारिश को बिना किसी बाधा केंद्र सरकार ने स्वीकार कर लिया। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की ओर से हस्ताक्षरित किए जाने के साथ ही सुप्रीम कोर्ट में अब जजों की संख्या तैंतीस हो गई है। केंद्र सरकार ने इन सभी की नियुक्ति की अधिसूचना जारी कर दी है। सुप्रीम कोर्ट में अधिकतम चौंतीस जजों के होने का ही प्रावधान है। सुप्रीम कोर्ट के इतिहास में यह पहली बार है जब एक साथ ही तीन महिला जजों की नियुक्ति हुई है। इतना ही नहीं, कॉलेजियम की इस सिफारिश को सरकार द्वारा स्वीकार करने से जस्टिस बीवी नागरत्ना का भारत की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश बनने का रास्ता साफ हो गया है। वह सितंबर 2027 में चीफ जस्टिस बनेगी और उनका कार्यकाल करीब एक महीने का होगा। पिछले इकहत्तर वर्षों में सुप्रीम कोर्ट में सिर्फ आठ महिलाएं ही जज बनी हैं। न्यायमूर्ति नागरत्ना पूर्व चीफ जस्टिस एगलुप्पे सीतारमैया वेंकटरमैया की बेटी हैं, जो उन्नीस सौ नवासी में छः महीने के लिए चीफ जस्टिस जस्टिस रहे थे। इनमें नौ में से तीन जस्टिस विक्रमनाथ, जस्टिस बीबी नागरत्ना और पीएस नरसिम्हा भारत के मुख्य न्यायाधीश बन जाएंगे। इकतीस अगस्त तक शपथ ग्रहण संभव है। इक्कीस वर्षों तक कर्नाटक हाईकोर्ट में जस्टिस बीबी नागरत्ना ने प्रैक्टिस की। 2008 से कर्नाटक हाईकोर्ट में जज कोरोना काल के दौरान उन्होंने कर्नाटक सरकार को कर्तव्यों को प्रभावी निर्वहन करने का आदेश देते हुए कई निर्णय पारित किए। जस्टिस हेमा कोहली दिल्ली की निवासी हैं। उन्नीस सौ चौरासी में वकालत के पेशे में आई। नेक्स्ट हैं जस्टिस बेला त्रिवेदी, गुजरात की निवासी हैं। फरवरी 2011 में गुजरात हाईकोर्ट के अतिरिक्त न्यायाधीश बनी। गुजरात हाईकोर्ट में न्यायाधीश के रूप में उन्होंने सेवा दी। जस्टिस ए एस ओक मूल रूप से महाराष्ट्र के रहने वाले हैं। उन्नीस सौ तिरासी में वकालत की शुरुआत की। 10 मई 2019 कर्नाटक हाईकोर्ट का के चीफ जस्टिस नियुक्त किए गए। जस्टिस विक्रमनाथ यूपी निवासी हैं। ये उन्नीस सौ सतासी से वकालत उन्होंने शुरू की। 2004 में इलाहाबाद हाईकोर्ट में एडिशनल जज बने। जस्टिस जे के माहेश्वरी मूल रूप से मध्य प्रदेश के निवासी हैं। 2005 में मध्य प्रदेश हाईकोर्ट में एडिशनल जज जज नियुक्त किए गए। जस्टिस रवि कुमार केरल के एर्नाकुलम एर्नाकुलम से कानूनों करियर शुरुआत की, कानून की करियर की उन्होंने शुरुआत की। जस्टिस एम एम सुंदरेश 2009 में मद्रास हाईकोर्ट के न्यायाधीश बने। पी एस नरसिम्हा 2014 से 2018 तक अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल रहे। अयोध्या मामले में सुप्रीम कोर्ट में भगवान श्री राम विराजमान का प्रतिनिधित्व किया था पीएम नरसिम्हा ने। नेक्स्ट News यहाँ पर देख लेते हैं। ओवरएज अभ्यर्थियों के लिए अंतिम मौका, एपीएस भर्ती शॉर्ट हैंड का अभ्यास छूटा, अब फिर से करनी होगी पूरी परीक्षा की तैयारी। अपर निजी सचिव एपीएस भर्ती परीक्षा 2013 निरस्त किए जाने के बाद सबसे बड़ी चुनौती ओवरएज अभ्यर्थियों के सामने आई है। सामान्य अध्ययन एवं हिंदी की लिखित परीक्षा और शॉर्ट हैंड एवं टाइप टेस्ट क्वालिफाई कर चुके इन अभ्यर्थियों को अब परीक्षा के लिए दोबारा तैयारी करनी होगी। आयोग ने छह माह में भर्ती प्रक्रिया पूरी करने के लिए कहा है। ऐसे में अभ्यर्थियों के पास तैयारी के समय, तैयारी का जो समय होता है वो बहुत कम बचा है और सरकारी नौकरी पाने के लिए उनके पास आखिरी अवसर है। एपीएस के एक सौ छिहत्तर पदों पर भर्ती के लिए उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग ने वर्ष 2013 में विज्ञापन जारी किया था। हिंदी एवं सामान्य अध्ययन और शॉर्ट हैंड एवं टाइप टेस्ट में सफलता अर्जित कर एक हज़ार सैंतालीस अभ्यर्थी तीसरे एवं अंतिम चरण को कंप्यूटर ज्ञान परीक्षा के लिए क्वालिफाई कर चुके हैं। इनमें जगदीश गुप्ता, रामकरण विश्वकर्मा, चंदन निषाद, कमलेश मुमताज जैसे तमाम अभ्यर्थी हैं जो भर्ती प्रक्रिया पूरी होने के इंतजार में ओवरएज हो चुके हैं। इनकी आयु चवालीस या इसके ऊपर हो चुकी है। तीसरे एवं अंतिम चरण की परीक्षा क्वालिफाई करने के बाद ये अभ्यर्थी केवल अंतिम चरण की परीक्षा की तैयारी में जुटे थे, लेकिन पूरी परीक्षा निरस्त होने के कारण अब इन्हें फिर से सामान्य अध्ययन एवं हिंदी की लिखित परीक्षा और शॉर्ट हैंड एवं टाइप टेस्ट की तैयारी करनी होगी। अभ्यर्थियों का कहना है कि ओवरएज के कारण वे अन्य भर्ती परीक्षाओं में शामिल नहीं हो सकते थे। ऐसे में प्रतियोगी परीक्षाओं की नियमित तैयारी से भी दूर होते चले गए। शॉर्ट हैंड एवं टाइप टेस्ट में भी नियमित अभ्यास नहीं कर सके क्योंकि उनका पूरा ध्यान कंप्यूटर ज्ञान परीक्षा पर था। उन्हें सरकारी नौकरी के लिए सिर्फ एक पायदान पार करना था, लेकिन अब उन्हें पूरी परीक्षा की तैयारी फिर से करनी होगी। आयोग की ओर से कहा जा रहा है कि भर्ती प्रक्रिया छह माह में पूरी कर ली जाएगी। इतने कम समय में लिखित परीक्षा और शॉर्ट हैंड एवं टाइप टेस्ट की तैयारी कर पाना बहुत मुश्किल है। आयोग ने तो एक झटके में परीक्षा निरस्त करने का फैसला कर लिया, लेकिन आयोग का यह निर्णय अभ्यर्थियों के भविष्य को बड़ा झटका है। डिक्टेशन पर निर्भर भविष्य, अभ्यर्थियों का कहना है कि उनका भविष्य अब डिक्टेशन देने वालों पर टिका है। शॉर्ट हैंड की परीक्षा डिक्टेशन देने वाले व्यक्ति के शब्दों के उच्चारण की स्पष्टता पर निर्भर करती है। जरूरी नहीं कि हर बार एक ही तरह का डिक्टेशन दिया जाए, इसमें अंतर हो सकता है और इसका असर शॉर्ट हैंड परीक्षा पर पड़ सकता है। कोई गलती मान्य ना होने से कठिन होगी रहा। आयोग की ओर से यह स्पष्ट किया जा चुका है कि नए विज्ञापन के तहत शॉर्ट हैंड की परीक्षा में कोई गलती मान्य नहीं होगी, जबकि 2013 में जारी विज्ञापन के अनुसार हुई परीक्षा में आठ फीसदी तक गलती पर छूट प्रदान की गई थी।
नेक्स्ट News यहाँ पर देख लेते हैं, होमगार्ड विभाग में तीस हज़ार महिलाओं की भर्ती की तैयारी, लंबे समय से खाली पड़े हैं होमगार्ड विभाग में हज़ारों पद। होमगार्ड विभाग में तीस हज़ार महिला कर्मियों की भर्ती करने की तैयारी, होमगार्ड विभाग ने इसका प्रस्ताव तैयार कर लिया है। मुख्यमंत्री कार्यालय जल्द ही इस पर निर्णय लेगा। जानकारी जानकारी के अनुसार होमगार्ड विभाग में पिछले काफ़ी समय से बड़े पैमाने पर पद खाली हैं। इन पदों को महिलाओं से भरने का प्रस्ताव तैयार किया गया है। हालाँकि इसमें बड़ी संख्या पुरुषों की है, लेकिन महिलाओं की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए और सरकार के मिशन शक्ति अभियान के मद्देनजर इन पदों को महिलाओं से भरने पर विचार किया जा रहा है। सूत्रों का कहना है कि इसे लेकर मुख्यमंत्री के सामने प्रस्तुतिकरण भी हो चुका है। दरअसल होमगार्ड विभाग में कुल स्वीकृत पदों की संख्या, यहाँ पर पदों की संख्या दी गई है एक लाख अठारह हज़ार तीन सौ अड़तालीस है। मौजूदा समय में लगभग छियासी हज़ार होमगार्ड ही महकमे में है। हर साल तीन से चार हज़ार होमगार्ड रिटायर हो जा रहे हैं। साल दर साल होमगार्डों की संख्या लगातार घटती जा रही है। होमगार्ड विभाग में लंबे समय से भर्ती भी नहीं हुई है। ऐसे में होमगार्ड विभाग की ओर से न सिर्फ इन पदों को भरने का प्रस्ताव रखा है, बल्कि इन पदों को महिलाओं से भरने पर भी विचार किया जा रहा है। शिक्षक की शिक्षक भर्ती की मांग को लेकर अभ्यर्थियों ने घेरा मंत्री आवास। बेसिक शिक्षा विभाग में सहायक शिक्षक के रिक्त पदों पर भर्ती की मांग को लेकर बृहस्पतिवार को अभ्यर्थियों का पूरे दिन हंगामा चलता रहा। भर्ती प्रक्रिया में बाईस हजार सीटों को जोड़ने की मांग को लेकर शाम को अचानक अभ्यर्थियों ने डालीबाग स्थित बेसिक शिक्षा राज्य मंत्री के आवास को घेर घेर लिया और अभ्यर्थी इससे पहले सीढ़ी के जरिए मंत्री के फ्लैट तक पहुँचते। मौके पर पुलिस पहुँच गई और उनको रोक दिया। इससे नाराज अभ्यर्थियों ने प्रदर्शन शुरू किया। बाद में पुलिस ने इन सभी को वाहनों के जरिए इको गार्डन ले जाकर छोड़ दिया। इससे पहले दोपहर में अभ्यर्थी सीएम आवास का घेराव करने पहुँचे थे, लेकिन पुलिस ने रास्ते से ही खदेड़ दिया था। नेक्स्ट News यहाँ पर देख लेते हैं, टीजीटी से पहले आएगा पीजीटी परीक्षा का रिजल्ट। प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक टीजीटी की परीक्षा भले प्रवक्ता संवर्ग पीजीटी से 10 दिन पहले हुई हुई थी, लेकिन परिणाम पीजीटी के बाद आएगा। ऐसा इसलिए कि पीजीटी में साक्षात्कार होने के कारण भर्ती प्रक्रिया पूरी करने में समय लगेगा और भर्ती प्रक्रिया सुप्रीम कोर्ट के आदेश के मुताबिक अक्टूबर तक पूरी करनी है। इसके विपरीत टीजीटी परीक्षा का परिणाम घोषित करने के बाद चयनित अभ्यर्थियों को कॉलेज आवंटित किया जाएगा। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने 12,603 पदों के लिए टीजीटी की परीक्षा प्रदेश के सभी जिलों में 7 एवं 8 अगस्त को कराई थी। इसमें साक्षात्कार नहीं होना है। इसी तरह पीजीटी की परीक्षा भी प्रदेश के सभी जिलों में दो पालियों में आयोजित की गई थी। दो हज़ार पाँच सौ पचानवे पदों के लिए यह परीक्षा 17 एवं 18 अगस्त को हुई थी। इसमें साक्षात्कार होना है, इसलिए एक पद के सापेक्ष तीन अभ्यर्थियों का चयन लिखित परीक्षा में करने की तैयारी चयन बोर्ड कर रहा है। इस तरह करीब 7,800 अभ्यर्थी साक्षात्कार के लिए बुलाए जाएंगे। अभ्यर्थियों के ज़्यादा होने से साक्षात्कार की प्रक्रिया लगभग 20 दिन चलने का अनुमान है। ऐसे में इसका परिणाम पहले घोषित कर साक्षात्कार की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी।
नेक्स्ट News यहाँ पर देख लेते हैं, दरोगा भर्ती के अभ्यर्थियों ने प्रदर्शन कर मांगी नियुक्ति। दरोगा भर्ती 2016 के अभ्यर्थियों ने बुधवार को फिर से जीपीओ और पुलिस भर्ती बोर्ड के बाहर नियुक्ति की मांग को लेकर प्रदर्शन किया। पुलिस ने प्रदर्शनकारियों को बसों में भरकर इको गार्डन ले जाकर छोड़ दिया। डीजी पुलिस भर्ती बोर्ड से हुई वार्ता में अभ्यर्थियों को एक फिर से आश्वासन दिया गया। अभ्यर्थियों को आरोप है कि ट्रेनिंग पूरी करने के बावजूद दो हज़ार चार सौ छियासी अभ्यर्थियों को नियुक्ति नहीं दी जा रही है। प्रदर्शन में शामिल अभ्यर्थी हिमांशु त्रिपाठी ने बताया कि एक साल ट्रेनिंग करने के बावजूद दो हज़ार चार सौ छियासी अभ्यर्थी नियुक्ति के लिए तेरह माह से भटक रहे हैं। उन्होंने बताया कि इनमें तमाम ऐसे अभ्यर्थी हैं जो दरोगा में चयन के बाद सरकारी नौकरी छोड़कर आए थे, वो अब अपने मूल विभाग में भी नहीं जा सकते। उन्होंने बताया कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद सभी की ट्रेनिंग जून 2020 में पूरी हुई, लेकिन नियुक्ति अभी तक नहीं मिली है। संदीप सिंह और देव यादव ने बताया कि पुलिस भर्ती बोर्ड के डीजी से अभ्यर्थी कई बार मुलाकात कर चुके हैं, लेकिन हर बार सिर्फ आश्वासन दिया जाता है। उन्होंने बताया अपनी मांगों को लेकर प्रदर्शन के लिए आने पर पुलिस सख्ती करती है। उन्होंने प्रदेश सरकार से नियुक्ति देने की मांग की। यहाँ पर इमेज भी दिया है, प्रदर्शनकारी दरोगा भर्ती 2016 के अभ्यर्थियों को समझाते पुलिसकर्मी। नेक्स्ट News यहाँ पर देख लेते हैं, ग्रामीण डाक सेवकों के चार हज़ार दो सौ चौंसठ पदों पर होगी भर्ती। उत्तर प्रदेश डाक परिमंडल की ओर से ग्रामीण डाक सेवकों को सेवकों के लिए चार हज़ार दो सौ चौंसठ पदों पर भर्ती निकाली गई है। इनकी तैनाती शाखा पोस्टमास्टर, सहायक शाखा पोस्ट पोस्टमास्टर, डाक सेवक के रूप में की जाएगी। डाक अधिकारियों ने बताया कि आवेदक के लिए अर्हता दसवीं पास रखी गई है। कंप्यूटर संस्थान से दो महीने का बेसिक कोर्स होना चाहिए और साइकिल चलानी आनी चाहिए। इन पदों पर आवेदन की फीस सौ रुपये रखी गई है। वहीं महिलाओं, ट्रांसजेंडर, एस सी, एस टी के लिए फॉर्म निःशुल्क है। डाक विभाग पात्रों का चयन दसवीं में मिले अंकों की मेरिट के आधार पर करेगा। सेलेक्ट होने की सूचना मोबाइल पर मैसेज व ईमेल से दी जाएगी। आवेदन के बाद अभ्यर्थी को रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा। आवेदन 22 सितंबर तक डाक विभाग के पोर्टल पर कर सकते हैं। नेक्स्ट News यहाँ पर देख लेते हैं, वायुसेना प्रमुख ने तेजस से उड़ान भरी। भारतीय वायुसेना प्रमुख air chief marshal R K S Bhadauria ने शहर के अपने दौरे पर एक प्रारंभिक परिचालन मंजूरी मानक हल्के लड़ाकू विमान एलसीए तेजस में उड़ान भरी। रक्षा मंत्रालय की बुधवार को जारी आधिकारिक विज्ञप्ति में बताया गया कि चीफ ऑफ एयर स्टाफ ने भारतीय वायुसेना की इकाइयों और उड़ान परीक्षण संस्थानों तथा बेंगलुरु में हिंदुस्तान एरोनॉटिकल्स लिमिटेड एचएएल तथा डीआरडीओ के केंद्रों का 23 और 24 अगस्त तक दौरा किया। इसमें कहा गया कि बेंगलुरु के अपने दौरे के वक्त वायुसेना प्रमुख ने आईओसी एलसीए तेजस में उड़ान भरी। यहाँ पर इमेज भी दिया गया है। बेंगलुरु में उड़ान भरने से पहले तेजस विमान में सवार होते भारतीय वायुसेना के प्रमुख आर के एस भदौरिया। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you for support.